तो अब हम करने वाले हैं suit for dissolution of a partnership. जब पार्टनरशिप आपस में अलग होनी चाहती है तब उसके लिए क्या करना है। तो पहले इन द कोर्ट ऑफ, ये एक फॉर्मेटेड ड्राफ्टिंग के अंदर आया हुआ है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो कैसे फाइल किया जाता है कोर्ट में ये सूट, देखो इन द कोर्ट ऑफ, ये फॉर्मेट का पहला है कि इसमें हमें ये लिखना होता है। फिर यहाँ पे इन द मैटर ऑफ, किन के बीच के ये दो मैटर है, तो पहला आ जाता है यहाँ पे जिनके बीच का है, तो प्लेंटिफ जिसने केस फाइल किया उसका नाम, सन ऑफ उसके पिताजी का नाम, resident of plaintiff, versus, versus किसके खिलाफ हुआ है, तो वो जिसके खिलाफ हुआ है उसको डिफेंडेंट कहते हैं, और यहाँ पे उसका नाम डिफेंडेंट, उसके सन ऑफ किसका बेटा है, रेजिडेंट ऑफ। नेक्स्ट अगर देखोगे आप तो यहाँ पे हम हेडिंग में लिख देते हैं बड़े बड़े में कि क्या है, क्योंकि हमारा यहाँ से स्टार्ट होता है इन द कोर्ट ऑफ से, तो कोर्ट को कैसे पता चलेगा किस लिए हमने फाइल किया, तो वो यहाँ पे पढ़ के पता चलेगा suit for dissolution of partnership and आगे देख लेंगे इसी का आगे। तो यहाँ पे आ गया मोस्ट रिस्पेक्ट, रिस्पेक्टफुल शोवर्थ। इसके अंदर हम क्या लिखते हैं, डेट से ये हमेशा स्टार्ट होता है। इसके अंदर आप कितने भी पैराग्राफ लिख सकते हो, और इसके अंदर इंट्रो, कौन हो आप, ये पार्टनरशिप क्यों तोड़ना चाहते हो, ये सारा लिख दोगे और ये सारा इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। फिर आता है हमारा पार्टनर, जैसी पहले हमने इन द मैटर पे लिख दिया कि किनके दो दो के लोगों के बीच में, फिर मोस्ट रिस्पेक्टफुल <coughs> शोवर्थ, इसका मतलब किन के बीच में हुआ है, डेट। अब आता है मोस्ट रिस्पेक्टफुल शोवर्थ में, इसमें हम ये लिखेंगे कि क्या क्या फैक्ट्स हैं जो आप केस में बताना चाहते हो कोर्ट को, किसके बेसिस पे आप पार्टनरशिप डिसॉल्व करना चाहते हो और अकाउंट पूरा अपना अपना करना चाहते हो, तो वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। और सारे आप एक एक करके फैक्ट्स डाल दोगे, ठीक है। ये आता है मोस्ट रिस्पेक्टफुल शोवर्थ। नेक्स्ट आता है प्रेयर। सबके फॉर्मेट ऐसे ही होते हैं। प्रेयर, प्रेयर मतलब होता है कि आप कोर्ट से क्या चाहते हो इस रिस्पेक्ट में। तो ये देखो यहाँ पे एक मैं बता दूँ, partnership between the plaintiff and defendant is kind to be dissolve, please dissolve कर दो। क्या रीजन है वो आप इसमें देख लोगे। अमाउंट ऑफ फाइव ईयर्स, ये जो भी है अपना जो आप केस रिप्रेजेंट करो उसके अकॉर्डिंग फैक्ट्स होंगे। यहाँ पे मैंने प्रेयर लिख दिया है कि प्रेयर में मैं क्या चाहता हूँ कोर्ट से। नेक्स्ट आता है हमारे सामने, देखो प्रेयर के बाद अगर हम फॉर्मेट पे देखें तो आता है वेरिफिकेशन। तो नेक्स्ट क्या आएगा, वेरिफिकेशन। हाँ, यहाँ पे वेरिफिकेशन, ये तो पूरा वो है कि प्लेस कहाँ पे, ये भी सब में कॉमन होता है कि प्लेस कहाँ पे ये बात हुई है, प्लेंटिफ कौन है जिसने ये प्लेंटिफ कर रहा है, ये कर रहा है, पूरा कंप्लेंट फाइल कर रहा है सूट, और डेट किस दिन से इसने डेट फाइल किया है, और ये एडवोकेट जो उसने हायर किया है। नेक्स्ट वेरिफिकेशन, आप यहाँ पे वेरीफाई कर रहे हो कि जो भी मैंने पैराग्राफ वन टू थ्री में बोला है वो सब सही है मेरे नॉलेज में, और मैं इससे पूरा एग्री करता हूँ कि जो भी है जहाँ तक मेरे को पता है उतना मैं सब मैंने लिख दिया। यहाँ पे प्लेंटिफ के सिग्नेचर और नाम, बस।